मोदी जी आते हैं, फेंक के चले जाते हैं, अंधभक्त लपेट के अपने घर में बैठ जाते हैं और कंगना रानावत 2014 में आज़ादी मिली है और आज़ादी मना रही है पचास। देश के प्रधानमंत्री ने देश की जनता को झूठ बोला, फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बोला था उससे पहले। हम तो रात में बुलेट ट्रेन में जा रहे थे, लेकिन सुबह पता चला जगह तो सफ़र खत्म हो गया। कहा मुगलों का अगर नाम ना ले तो आपके पेट में खाना नहीं पचता। मुगलों के द्वारा, मुगलों के द्वारा लाल किले का प्राचीर बनाया हुआ है और देश के प्रधानमंत्री टोपी पहन के भाषण देते हैं तब नहीं आता। राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी, कौन सा राष्ट्रवादी है?
राष्ट्रवादी है ये।
राष्ट्रवादी के नाम पे तिरंगा बेचा। देशद्रोही हैं। इससे पहले आप तिरंगा अपने दिल में नहीं रखते थे, आपको तिरंगे का सम्मान नहीं पता था इससे पहले। आप बताइए, नहीं बताइए।
अमृत
देश के प्रधानमंत्री पोडियम से कहते हैं महिलाओं का सम्मान, भावुक हो जाते हैं, लेकिन उन्हीं की सरकार के शासनकाल में गुजरात में बिल्किस बानो का जो रेप हुआ उसमें 11 दोषी पाए गए थे, उनको आज हिरासत से बाहर कर दिया गया और फूलमालों से स्वागत कर दिया गया। यही आपके शासनकाल में महिलाओं का सम्मान है। हाथरस में रात में महिला को, उस बेटी को, हमारी बहन को जला दिया गया, यही आपका महिलाओं का सम्मान है। अरे देश के प्रधानमंत्री से जुमला ले लो, जुमला ले लो आप भी भाई, रोज जुमले की बौछार चल रही है। मोदी जी आते हैं, फेंक के चले जाते हैं, अंधभक्त लपेट के अपने घर में बैठ जाते हैं और कंगना रानावत 2014 में आज़ादी मिली है और आज़ादी मना रही है पचहत्तरवां, वही प्रधानमंत्री की बात कर रहे हैं।
देखिए इससे पहले कभी ऐसा भव्य तरीके से अमृत महोत्सव नहीं मनाया गया जैसे।
आप देशद्रोही हैं। इससे पहले आप तिरंगा अपने दिल में नहीं रखते थे, आपको तिरंगे का सम्मान नहीं पता था इससे पहले। आप बताइए, नहीं बताइए, नहीं।
नहीं अमृत महोत्सव इस तरह मनाया गया।
अमृत, अमृतकाल की वर्षा हो रही है, अमृतकाल की वर्षा हो रही है। तिरंगा हमारी शान है, तिरंगा हमारी जान है। अगर इसको बीजेपी बेची जी, जो लोग 250 साल की आजादी के संघर्ष में जो लोग शामिल नहीं थे, वो लोग जो अब जिनके अपने पूर्वज जो आजादी के उसमें शामिल नहीं थे, वो आजादी का क्या महत्व जाने। बायोलॉजिकल मैं नहीं कह रहा हूं, आइडियोलॉजिकल। आप गोलवलकर की बात करिए, आज सावरकर
लाल किले से प्रधानमंत्री ने सावरकर की बात की है।
लाल किले से देश के प्रधानमंत्री ने देश की जनता को झूठ बोला, फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बोला था उससे पहले। हम तो रात में बुलेट ट्रेन में जा रहे थे, लेकिन सुबह पता चला जगह तो सफर खत्म हो गया। कहाँ गए बुलेट ट्रेन?
पाकिस्तान में भी हाहाकार मच गया कह रहे
कहाँ? देखिए, आप देश हिंदुस्तान की बात करिए, हिंदुस्तान में आज त्राहिमाम त्राहिमाम है, हिंदुस्तान की जनता सड़कों पे है, आपको दिखाई पाकिस्तान दे रहा है। पाकिस्तान और मुगलों का अगर नाम ना ले तो आपके पेट में खाना नहीं पचता। मुगलों के द्वारा, मुगलों के द्वारा लाल किले का प्राचीर बनाया हुआ है और देश के प्रधानमंत्री टोपी पहन के भाषण देते हैं तब नहीं याद आता है।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि मन से जो वीर सावरकर हैं उनकी आज़ादी दिलाने में बहुत बड़ा योगदान रहा।
आप बताइए, एक अट्टर टट्टर वो खट्टर हैं, जानते होंगे हरियाणा के, उन्होंने तो कल कह दिया है, उन्होंने कहा है कि 90 साल पहले आजादी मिल जाती है अगर मंगल पांडे ने गोली न चलाई होती तो।
गवर्नमेंट नहीं है सर।
तो ये ब्रेन जिनका वास हो चुका है, वो लोग भारतीय जनता, क्या मोदी जी कह रहे हैं?
नहीं मोदी जी जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं गलत कह रहे हैं? वीर सावरकर का।
का अहम रोल रहा है आज़ादी
अच्छा वीर साहब, अरे मैं कहता हूँ, वही कहता हूँ जिनका आज़ादी में अहम, अहम कोई भूमिका नहीं रही। जो लोग उसके लिए रो, अंग्रेज़ों के सामने रोते रोते रह गए, वो लोग कह रहे हैं हम उनका निकाल रहे हैं। अरे भगत सिंह के वंशज को याद करिए, सुभाष चंद्र बोस को याद करिए, अशफाक उल्ला खान को बात करिए, आज़ादी इनके द्वारा मिली है। ये लोग जो बैठे हुए हैं केवल ये लोग माफी वीर लोग हैं और माफी वीर लोगों के द्वारा आज़ादी नहीं मिली है।
योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि अगर सावरकर की बात मान ली गई होती तो देश का नक्शा कुछ और होता।
आप पहले एक बात बता तो मनोहर लाल खट्टर सही है या योगी आदित्यनाथ जी सही हैं? वो कह रहे हैं नब्बे साल पहले आज़ादी मिल जाती, ये कह रहे हैं अगर वीर सावरकर ना होते तो आज़ादी उससे पहले मिल जाए। आप बताइए पहले बीजेपी के नेताओं को ये पता हो कि मुद्दा कौन है और सच में इनको पता है कुछ? ये पता नहीं है, इनको केवल हिंदू मुसलमान करना है।
राष्ट्रवादी लोग हैं सर, राष्ट्रवादी है ये।
अरे फिर राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी, कौन सा राष्ट्रवादी है? राष्ट्रवादी के नाम पे तिरंगा बेचा जाता है। वही जर्मन के तानाशाह एडोल्फ हिटलर की कहानी आप बताना चाहते हैं, जिन्होंने जर्मन को एक ऐसे नाजीवाद यहूदीवाद के ऐसे उसमें पड़ाव में लाके खड़ा कर दिया था कि देश की जनता को उन्होंने जर्मन की जनता को गुमराह किया और उसके बाद राज किया और उसके बाद खुद को अपने आप को तानाशाह को गोली मारनी पड़ी।
अरे पांडे जी पूरा देश पचहत्तरवा अमृत महोत्सव मना रहे लेकिन आपके जो शुभ चिंतक हैं आप जिनको आदर्श मानते हैं केजरीवाल साहब कह रहे हैं कि एक सौ पचहत्तरवीं वर्षगांठ मना रहे देश।
मोदी जी ने जो
आप एक बात बताइए, कौन है ये? कौन है ये? तो मोदी से भी बड़ा लुटेरा है। कौन है ये?
आप आदर्श मानते हैं।
कैसा नाम नहीं, हम जानते ही नहीं है कौन है, कौन है ये, हम नाम नहीं जानते हैं।
दिल्ली के सीएम है उनको जानते नहीं हैं आप।
नहीं, हम जानते ही नहीं है भाई, हम जानते ही नहीं है। वही है, सत्संग की बात कर रहे हो, सत्संग झुंझुना बजाओ, हम नहीं जानते। ऐसे लोग बात मत किया करिए।
सबसे ईमानदार सीएम है।
देश में मौजूदा, देखिए देश में मौजूदा जो हालत है, जो केंद्र में सरकार है, उनकी सत्ता में बैठी हुई है क्योंकि उनके वायदे बड़े बड़े हैं। अगर वो वायदों से नदारत अगर होना चाहते हैं तो 2022 में किसानों की आय दोगुनी होनी थी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात होनी थी।
अरे सर उन्होंने दिल्ली के मॉडल पे पंजाब देख लिया।
वो कह रहे हैं कि 25 साल बीजेपी और रहेगी गुजरात में
हैं? अरे देश के प्रधानमंत्री 25 साल रहेंगे जो 25 साल बीजेपी रहेगी।
आ जाएँगे।
हैं?
आएँगे।
देश के प्रधानमंत्री यहाँ रहेंगे 25 साल, अब वही 100 साल।
आ जाएँगे।
जब आप बताइए ना इस देश में,
गुजरात गुजरात में सबका सौ
गुजरात का विकास दिखाई नहीं दे रहा आपको?
आए गुजरात, हाँ दारू का विकास दिखाई, गुजरात में विकास दिखाई दिया है, कच्ची दारू से कितने लोग मर।
सबका सौ सुपड़ा साफ़ करेंगे गुजरात में। नहीं विकास दिखा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि गुजरात में सुपड़ा साफ़ करेंगे इस बार।
अरे भाई सुपड़ा साफ आपका होने वाला है। बिहार में देखा आपने का बा हो रहा हुआ बिहार में, पता चला आपका? बिहार में बाहर आ गई हाँ अरे कहाँ आ रहे हैं, वही तो कह रहे हैं आ रहा हूं मैं, छप्पन इंची का सीना और लाल किले के प्राचीन से रो रो के जीना।
गुजरात में तो आ रहे हैं फिर।
हाँ देख, देख कौन सा, देखिए सरकार ये कहीं ना कहीं केवल गुमराह के जरिए आज मुद्दा होना चाहिए, आर्थिक सामाजिक वैचारिक मुद्दों पे बात होनी चाहिए, लेकिन देश के प्रधानमंत्री इन मुद्दों से नदारत होके और ये सीधे तौर पे केवल जुमला देना चाहते हैं।
तो देख लेना सरकार बदलते ही गुजरात में गुंडा राज बढ़ गया है।
ये जुमले जीवी प्रधानमंत्री हैं।
आपको भाजपा का अंधा विरोध करने का।
अलावा और कोई काम नहीं है।
अरे भाई मैं कहता हूँ देश के प्रधानमंत्री इस्तीफा दे दे, मैं विरोध करना छोड़ दूँगा।
पानी पीने के कारण एक दलित बच्चे को मार दिया गया है राजस्थान में।
अरे तो हाँ सवाल काहे नहीं ये पूछने?
वहाँ नहीं बोलेंगे आप।
देश के प्रधानमंत्री थे, आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे थे, लाल किले के लाल लाल किले के प्राचीन, अरे भाई देश के आप प्रधानमंत्री हैं, देश के मुद्दों को लाल किले का मतलब ये होता है कि अगर आप वहाँ से संबोधन, यही जब 2014-13 में जब मुख्यमंत्री थे वो मोदी जी, तब वो भाषण दिया करते थे कि प्रधानमंत्री से सवाल पूछते थे, आज क्यों नहीं बता रहे हैं सवाल, जवाब नहीं दिया जा रहा है।
सरकार तो आपके सहयोगियों की है ना कांग्रेस की।
देखिए हमारे देश के प्रधानमंत्री ये कहीं ना कहीं अब ये जो विकसित राष्ट्र आगे सौ साल में जो विकसित, देखिए मैं किसी पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूँ, आप जैसे अगर भ्रष्टाचारी, आप जैसे लोग पत्रकार, देखिए पत्र, पत्रकार की अस्मिता होती है कि वो सच्चाई की खबर दिखाना, ठीक है।
आपकी चहेती सरकार है कांग्रेस वहाँ पे सर। भ्रष्टाचारी पत्रकार भ्रष्टाचार कैसे कहें?
मैं एक स्वतंत्र, देखिए
तो ये सच्चाई नहीं है कि कांग्रेस सरकार है वहाँ पे।
आप सच्चाई पे नहीं बोलेंगे।
देखिए सच्चाई सत्य परेशान हो जाता है, पराजित नहीं। हम हमेशा बोलते हैं, आपने देख लिया बिहार में जिस तरह से इन्होंने खरीद फरोख्त करके और ईवीएम के ज़रिए सरकार बनाई थी, सरकार वहाँ पे दोबारा दूसरी हुई, जो सच में जनता चाहती है वो सरकार बन चुकी है। आज ये समझने का विषय है, कहीं ना कहीं हमें समझना होगा कि जो बेसिक मुद्दा है देश का, उस मुद्दों पे बात होनी चाहिए।
और गुजरात बढ़ गया।
कहीं ना कहीं अगर विकसित राष्ट्र बनाना है तो बेहतर शिक्षा करना होगा।
सर आठ साल के मासूम बच्चे।
लेकिन मोदी जी जो काले जादू की बात करते हैं ये क्या क्या काला जादू क्या क्या क्या?
अरे भाई इस देश में जादू टोना टोटका, क्या यहाँ आप अंध, मतलब जो पढ़े लिखे लोगों को आप क्या कालू जा, काला जादू के ज़रिए गुमराह करना चाहते हैं? आपने गुमराह तो किया, आपने काला जादू के ज़रिए गंगा में डुबकी लगाई, तब आपको नहीं पता था, तब आप कौन सा काला जादू चल रहे हैं? डोनाल्ड ट्रंप से जाके काला शर्ट पहन के गले मिले देश के।
आरएसएस की टोपी काली है।
अरे मैं कहता हूँ आरएसएस भी भारी है, अब देश उसको भगाना जारी है। आरएसएस भाग,
काले काले जादू से बचने के लिए टोपी लगी है वो।
अरे भाई काला जादू देश की जनता को इन्होंने अंधविश्वास में और पाखंडवाद में घुसाने का काम किया। इन्होंने देश की जनता से ताली बजवाई, थाली बजवाई, मोमबत्ती बजवाई हुई है, जैसे पत्रकार बजाते रहे झुनझुना, तो उस समय नहीं इनको दिखाई दिया कोरोना खत्म।
अच्छा आप मुद्दे से मत भटकिए। आठ साल के मासूम बच्चे की पानी पीने के कारण हत्या पे क्या कहेंगे आप?
देखिए मैं मुद्दों पे मैं कहता हूँ किसी भी भारतीय जन किसी भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता को आप बुला लीजिए, चाहे गोबरा पत्ता की बात हो, किसी को बुला लीजिए। मैं डिबेट करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के सबसे चाहता सभी संस्थानों को, जितने सरकारी संस्थान थे उनको बंद करने का काम किया, चाहे नीति आयोग की बात हो, चाहे योजना आयोग की बात हो, जहाँ से डेटा सर्कुलेट होता था।
गंभीर बात रहा है सर। उस मासूम की मौत का जिम्मेदार कौन है सर?
देखिए मैं, आप एनसीआरबी का रिपोर्ट उठा के देखिए, आप सीएमआई की रिपोर्ट उठा के देखिए, आप हंगर इंडेक्स का रिपोर्ट उठा के देखिए, आपको सीधे तौर पे पता चल जाएगा कि देश के प्रधानमंत्री का क्या विकास हुआ है।
दे, देश में कह रहे सब
पांडे जी
कि अरे केवल विकास केवल मित्रवाद का हुआ है।
चंगा है कह सब चंगा है देश।
मित्रवाद, मित्रवाद जानते हैं, बीजेपी में सबसे बड़ा मित्रवाद है, हम दो हमारे दो, आप खुशहाल हमारी सरकार चलती रहे, बस अडानी अंबानी। अब देख रहे हो लोग धर्म, अब धर्म बदल, अब अब लोग धर्म बदल के धमकी भी दे रहे हैं, आपने देखा नहीं?
परिवारवाद की बात मोदी जी कर रहे हैं परिवारवाद लाल किले से।
अगर और आपको, हाँ, आपने देखा भाई मुकेश अंबानी को, उन्होंने दिखाया गया आपके हमारे ऊपर धमकी मिल रही है।
विष्णु।
अरे भाई प्रोटेक्शन लेने के लिए देश की टैक्स का पैसा आप अपने प्रोटेक्शन में लेने के लिए आप नए नए प्रोपेगेंडा कर, आपके पास इतना देश में आप इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा बढ़ रहा है, लेकिन इस समय अडानी और अंबानी का इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है।
पांडे जी
तो आप ये समझिए कि इस देश की स्थिति और परिस्थिति को कहीं नदारत नहीं किया जा सकता है। मौजूदा हालत बड़ी खराब है और इसको समझने की जरूरत है।
चलिए।